नमस्कार सभी को, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल ONLINE CHEMISTRY में। मैंने CHEMISTRY की, बेसिकली मैं मेरे चैनल पे PGT CHEMISTRY की तैयारी करवाती हूँ। उसके अंतर्गत अब मैं आज जो चैप्टर करवाने जा रही हूँ वो है SOLUTION। SOLUTION मैंने पहले नहीं करवाया था। RPSC FIRST GRADE के सिलेबस को अगर हम ध्यान रखें तो SOLUTION का जो चैप्टर है वो यूनिट फाइव में आता है। ट्वेल्थ के सिलेबस के अंतर्गत यूनिट नंबर फाइव में आता है SOLUTION का हमें चैप्टर। और इसके hundred and one percent RPSC FIRST GRADE में जो है छः से सात क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं RPSC में। और अगर यदि आप अदर PGT CHEMISTRY के एग्ज़ाम की बात करें तो तीन क्वेश्चन हंड्रेड एंड वन परसेंट, तीन से चार क्वेश्चन आपको अदर PGT CHEMISTRY में देखने को मिल जाते हैं। तो कितना इंपॉर्टेंट है तो आप खुद देख लीजिए। फिलहाल मैंने क्रैश कोर्स CHEMISTRY का स्टार्ट कर रखा है, तो क्रैश कोर्स CHEMISTRY में तो मैं रिवीजन करवाती हूँ एक या दो यूनिट्स में, एक या दो बेसिकली, अ, पार्ट्स में। लेकिन आज मैं SOLUTION को डिटेल वाइज करवा रही हूँ बिकॉज ऑफ क्योंकि मैंने SOLUTION पहले नहीं करवाया था, इसलिए मैं इसे थोड़ा डिटेल में करवा रही हूँ। तो तीन या चार वीडियोस आपकी SOLUTION की डलेगी। मैं कोशिश करूँगी कि ए, आज, आज में मैं तीनों वीडियोस डाल दूँ, नहीं तो फिर कल तक है। और उसके बाद मैं प्रैक्टिस सेट अभी साथ के साथ ही डाल दूँगी SOLUTION का। चलिए अब ज़्यादा टाइम न लेते हुए हम शुरुआत करते हैं SOLUTION के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सॉल्यूशंस क्या होते हैं? SOLUTION क्या होता है? हमारा होमोजीनियस मिक्सचर होता है। होमोजीनियस को हिंदी में कहते हैं समांगी मिक्सचर। समांगी मिक्सचर का मतलब क्या होता है कि अगर इसके जैसे चीनी है, चीनी को आपने पानी में अच्छे से घोल दिया तो मतलब चीनी जितनी नीचे, मतलब चीनी जितनी पानी में घुली हुई है उतनी ही चीनी पानी में ऊपर भी घुली हुई है। जैसे आपने, आप चीनी मिलाते हैं चाय बनाने के लिए तो चाय में चीनी समान रूप से सब जगह अ, अवेलेबल है ना, मतलब जो कंपोजिशन होता है वो हर जगह जो है SOLUTION में सेम रहता है, चाहे नीचे करो बात, चाहे ऊपर करो, चाहे बीच में करो, कंपोजिशन जो है हमेशा सेम रहे, वो होते हैं होमोजीनियस मिक्सचर। तो a solution is a homogeneous mixture of two और मोर केमिकली नॉन रिएक्टिंग सब्सटेंसेस का होमोजीनियस मिक्सचर होता है। एक ध्यान रखना, SOLUTION होमोजीनियस मिक्सचर होता है। और जो, अ, दूसरा हम बात करते हैं सस्पेंशन वगैरह, वो हिट्रोजीनियस मिक्सचर होता है। चल नेक्स्ट, इन्हें होमोजीनियस मिक्सचर में इसका पार्टिकल साइज जो होता है सोल्यूट का वो होता है टेन की पावर नाइन मीटर, मतलब पार्टिकल साइज होता है। डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूट होते हैं मिक्सचर के, मतलब कि बेसिकली अगर हम SOLUTION में बात करें तो SOLUTION में क्या होता है, सोल्यूट और सॉल्वेंट दो पार्ट होते हैं, ठीक है। सॉल्वेंट क्या होता है जो कि बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, जो मतलब वो कंपोनेंट जो बहुत ज़्यादा होता है वो क्या होता है आपका सॉल्वेंट, और वो कंपोनेंट जो बहुत कम होता है वो आपका क्या होता है सोल्यूट। तो सोल्यूट और सॉल्वेंट आई होप आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। अब आप इस सोल्यूट को क्या है, इस सॉल्वेंट से मतलब सेपरेट नहीं कर सकते किसी भी फिजिकल मेथड से, लाइक फिल्ट्रेशन, सेटलिंग और सेंट्रीफ्यूगेशन, किसी भी मेथड से आप क्या है सोल्यूट को सॉल्वेंट से सेपरेट नहीं कर सकते, तो वो क्या है आपका SOLUTION है। तो SOLUTION में क्या आपने अभी पढ़े कि दो कंपोनेंट होते हैं, एक सोल्यूट और सॉल्वेंट। जो ज़्यादा होता है वो सॉल्वेंट होता है, जो कम होता है सोल्यूट होता है। जैसे आप चीनी को पानी में घोलते हैं तो पानी तो क्या हो गया, पानी बहुत ज़्यादा लेते हैं, चीनी लेते हैं एक या दो चम्मच, तो वो पानी बहुत ज़्यादा है तो दैट इज़ सॉल्वेंट, चीनी थोड़ी कम है तो वो हो गया सोल्यूट। अब अब इस चीनी को जब आपने पानी में अच्छी तरीके से घोल दिया तो आप छान लो, आप नहीं छानने से, फिल्ट्रेशन से नहीं अलग कर सकते, सेटलिंग से नहीं अलग कर सकते, सेंट्रीफ्यूगेशन से नहीं अलग कर सकते। तो ये थोड़ी सी प्रॉपर्टीज़ है SOLUTION की। पार्टिकल साइज़ जो होता है वो अप टू टेन के पावर नाइन मीटर तक होता है। अगर इस SOLUTION में अब ये जो सॉल्वेंट है इसमें दो या दो से अधिक सोल्यूट भी हम इस सॉल्वेंट में डिज़ोल्व कर सकते हैं। अगर सॉल्वेंट एक सॉल्वेंट में एक ही सोल्यूट डिज़ोल्व किया जाता है, मतलब टोटल तो दो पार्ट हो गए ना, एक सॉल्वेंट और एक सोल्यूट। जैसे खाली चीनी को अगर आपने पानी में घोला है तो वो क्या आ गया, बाइनरी SOLUTION. बाइनरी SOLUTION मतलब द्विअंगी SOLUTION, केवल दो ही अंग होते हैं, एक सोल्यूट और एक सॉल्वेंट। अगर यदि आपने मतलब चीनी से ज़्यादा चीनी भी घोल दिए पानी में और नमक भी घोल दिया पानी में, तो अपने तीन पार्ट हो गए। अब पानी भी हो गया, चीनी भी हो गया, नमक भी हो गया, तो वो बाइनरी SOLUTION का नहीं है। तो a solution containing only one solute dissolved in a solvent is called binary solution. अब SOLUTION अगर आपका वाटर सॉल्वेंट एक्ट करता है, पानी कहता है, तो उसे हम एक्वा SOLUTION कहते हैं। जैसे चीनी को पानी में घोला गया तो पानी जो है, है मेनली सॉल्वेंट है, तो वो एक्वा SOLUTION हो गया। And the solution in which water is not solvent, उन्हें हम कहते हैं non aqueous solution. I hope आपको ये छोटी छोटी सी टर्म्स है, बट कई बार ये भी समझ में नहीं आती। आई होप आपको ये समझ में आ चुकी होगी। अब हम टाइप ऑफ सॉल्यूशंस पढ़ लेते हैं, क्योंकि इसका कि एक एग्जाम्पल से कई बार पूछ लिया जाता है ये किस टाइप का SOLUTION है। तो टाइप ऑफ SOLUTION में आप देखिए, यहाँ ध्यान रखिए कि अगर आप टाइप ऑफ SOLUTION में देखें तो आप देख सकते हैं कि बेसिकली सॉल्वेंट क्या है आपका, वो सॉलिड भी हो सकता है। अगर हम देखें तो सॉल्वेंट जो है वो आपका सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है और गैस भी हो सकता है। उस सॉल्वेंट में वो सॉलिड, लिक्विड, गैस तीन टाइप के हो सकते हैं सॉल्वेंट। अब उस सॉलिड में क्या है, सॉलिड सोल्यूट जो है वो सोल्यूट सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है, गैस भी हो सकता है। ऐसे ही अगर सॉल्वेंट लिक्विड है, उसमें जो सोल्यूट आप जो घोल रहे हो, मतलब उसमें जो डिज़ोल्व कर रहे हो वो सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है, गैस भी हो सकता है। ऐसे ही गैस में भी सॉलिड भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है, गैस भी हो सकता है। तो इस तरीके से हमें नाइन टाइप के SOLUTION देखने को मिलते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम पढ़ते हैं जब सॉल्वेंट आपका क्या हो, सॉलिड हो और उसमें आप सॉलिड, लिक्विड, गैस तीनों डिजोल्व करते हैं तो किस टाइप के SOLUTION मिलते हैं। तो जब आप सॉलिड SOLUTION क्या उसे कहेंगे, जब आपके पास सॉल्वेंट क्या होता है, सॉलिड होता है, उसी में अगर आप सॉलिड डिजोल्व करते हैं, जैसे solid plus solid, solid in solid कहा जाता है। एग्जाम्पल जैसे कि आपकी एलोय बेसिकली मतलब कि मिश्र धातुएँ जो होती है आपकी, जैसे ब्रास होगी, जर्मन सिल्वर हो गया, ब्रॉन्ज हो गया, बाईस कैरेट गोल्ड हो गया, ये सभी आपकी क्या होती हैं, सॉलिड में सॉलिड है, दो टाइप के सॉलिड है, मतलब एक बहुत ज़्यादा मात्रा में होता है, एक कम मात्रा में होते हैं, ठीक है। ऐसे ही है। अब हम पढ़ते हैं जब सॉल्वेंट तो आपका सॉलिड है लेकिन आपने लिक्विड सॉलिड में डिसॉल्व कर दिया, ठीक है, तो लिक्विड इन सॉलिड कहते हैं उसे। जैसे हाइड्रेटेड सॉल्ट है, अमलगम ऑफ हाइड्रेटेड सॉल्ट का मतलब क्या है कि नमक तो बहुत ज़्यादा है, उसमें थोड़ा सा, जैसे गीला नमक अगर आप पढ़ें तो गीला नमक आपको, अगर नमक सॉलिड मतलब बहुत ज़्यादा हो गया, ठीक है, जो ज़्यादा है वो सॉल्वेंट हो गया, और गीला पानी बिल्कुल कम है तो हम कहेंगे कि लिक्विड इन सॉल्वेंट, मतलब लिक्विड इन सॉलिड है, हाइड्रेटेड साल्ट है। ऐसे ही amalgam of mercury, mercury liquid है वो बहुत कम है, सोडियम मेटल जो होती है वो बहुत सॉलिड जो है वो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा क्या है आपका सॉल्वेंट है, ठीक है। ऐसे ही गैस इन सॉलिड, ठीक है, डिजोल्व गैसेस जैसे डिजोल्व होती है सॉलिड में, जैसे hydrogen, nickel, platinum, platinum solid में जब आप हाइड्रोजन गैस को डिजोल्व करा दीजिए तो ये भी आपका एक अनदर एग्जाम्पल हो गया। ऐसे ही हम दूसरा पढ़ते हैं लिक्विड SOLUTION। लिक्विड SOLUTION जिसमें लिक्विड क्या होगा, सॉल्वेंट की तरह एक्ट करेगा। अब सॉलिड लिक्विड गैस आपका सॉल्यूट कोई भी हो सकता है। अगर सॉलिड डिजोल्व है लिक्विड में, ये हम पढ़ते ही हैं, जैसे कि सोल्ट और ग्लूकोज, जैसे चीनी और नमक, यूरिया आदि पानी में जब घोले जाते हैं तो सॉलिड क्या है, डिजोल्व किया जाता है लिक्विड में। अगर लिक्विड और लिक्विड को मिला दिया जाए, जैसे मेथेनॉल और एथेनॉल इन वाटर है, पानी में आप अल्कोहल मिला दो तो दोनों क्या है, लिक्विड लिक्विड है, पानी बहुत ज़्यादा में है तो वो सॉल्वेंट हो गया, जो कम है वो सॉल्यूट हो गया। ऐसे ही गैसेज इन लिक्विड है गया, तो जैसे मतलब कि पानी में ऑक्सीजन घुली हुई है तो एरिएटेड ड्रिंक्स। अब नेक्स्ट हम पढ़ते हैं गैसियस SOLUTION, जिसमें अब आपका सॉल्वेंट तो क्या हो गया, गैस हो गया, और सॉल्यूट क्या है, सॉलिड लिक्विड गैस हो सकती है। तो सॉलिड इन गैस जैसे iodine vapours in air, carb camphor in, जैसे अ, कपूर है, कपूर क्या है, सॉलिड है, कार्बन पार्टिकल्स और आपके कैम्फर इन नाइट्रोजन गैसेस में, तो वो गैसियस में गैस आपका नाइट्रोजन में बेसिकली क्या है आपका गैसेस हो गया। अब है लिक्विड इन गैस, ऐसे ही humidity in air, chloroform mixed with nitrogen gas, ऐसे ही गैस इन गैस जैसे एयर होती है, एयर में आपके क्या है, ऑक्सीजन भी है, नाइट्रोजन भी है, तो नाइट्रोजन हमें पता है सेवेंटी एट परसेंट है, तो नाइट्रोजन हम मान लेते हैं सोलवेंट है और ऑक्सीजन क्या है, सोल्यूट है। तो इस तरीके से आपको नाइन टाइप के सॉल्यूशंस देखने को मिलते हैं। नॉट सो मच इंपॉर्टेंट, लेकिन एक आधा क्वेश्चन आ जाता है, वो आई होप आप पढ़ते ही सोल्व कर लोगे। चलिए अब नेक्स्ट पढ़ते हैं expressing concentration of solution. Basically हम SOLUTION में कितना सोल्यूट डिजोल्व है, ठीक है, तो उसको मतलब उसको हम CONCENTRATION, कितना सोल्यूट कितने सॉल्वेंट में डिजोल्व किया जाता है, उसकी मापने की इकाई को हम कह देते हैं कि CONCENTRATION से मापा जाता है। अब CONCENTRATION को मापने के अलग अलग तरीके होते हैं, जैसे परसेंटेज बेस में, जैसे परसेंटेज बेस में भी तीन तरीके से मापा जा सकता है, जैसे मास परसेंट, मास परसेंट में हम कैसे मापते हैं कि कितना मतलब सोल्यूट है इन ग्राम में, वो कितने total hundred gram of solution में कितने ग्राम ऑफ सोल्यूट जो है वो डिजोल्व है। तो हम उसको कैसे दिखेंगे कि मास ऑफ सोल्यूट जो है, total mass of solution into hundred percent. जैसे फॉर एग्जांपल आपको ऐसे कह दिया जाता है कि आप बीस परसेंट बीस परसेंट ग्लूकोज़ का SOLUTION बनाइए, तो इसका क्या मतलब होगा कि हमें क्या लेना है कि बीस परसेंट ग्लूकोज़ का SOLUTION बनाने के लिए मतलब हम बीस ग्राम ग्लूकोज़ लेंगे और उसको हम क्या करेंगे, eighty gram of basically eighty gram of eighty gram हम क्या करेंगे एच टू ओ में डिजोल्व करेंगे, क्योंकि ये टोटल मास ऑफ SOLUTION लिखा जाता है फॉर्मूले में नीचे। टोटल मास ऑफ SOLUTION का मतलब क्या है कि सोल्यूट सोल्यूट प्लस सॉल्वेंट में टोटल मास ऑफ SOLUTION लिखा जाता है, खाली सॉल्वेंट का मास नहीं है। अगर आपको 20 परसेंट SOLUTION बनाना है तो मतलब 20 ग्राम को 80 ग्राम जल में डिजोल्व करेंगे, ना कि 100 ग्राम में डिजोल्व करेंगे। तो ये चीज़ ध्यान रखना है। तो मास परसेंट क्या हो जाता है आपका, डब्ल्यू ए अगर हम सोल्यूट के मास को दिखाते हैं और डब्ल्यू बी हम सॉल्वेंट के मास को दिखाते हैं, तो टोटल मास मतलब W A plus W B into hundred percent ये आ जाता है आपका मास परसेंट का फॉर्मूला। तो ये चीज़ ध्यान में रखना। टोटल ये इसलिए मैं करवा रही हूँ क्योंकि छोटी छोटी चीज़ें कई बार बच्चों को समझ ही नहीं आती है। तो 20 परसेंट ग्लूकोज का कोई मिक्सचर बनाने को कह दिया तो मतलब 20 ग्राम ग्लूकोज 80 ग्राम पानी में डिजोल्व करेंगे, तभी तो हुआ ना नीचे 80 प्लस 20 टोटल 100 हो गया। तो हंड्रेड हंड्रेड ग्राम क्या है आपका टोटल मास होता है SOLUTION का, तो आपको 80 ग्राम पानी में डिजोल्व करना है। तो ये चीज़ रखना, W A over W A plus W B into hundred percent, W B क्या होगा आपका मास ऑफ सॉल्वेंट। ऐसे ही परसेंटेज में हम वॉल्यूम परसेंटेज भी निकाल से भी माप सकते हैं। Volume percentage for liquid liquid solution के लिए यूज़ किया जाता है। तो वॉल्यूम परसेंट भी सेम मास परसेंट की तरह किया जाता है कि वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट आपका over total volume of solution into hundred percent. जैसे आपको कह दिया जाए टोटल वॉल्यूम ऑफ SOLUTION का मतलब क्या है कि सोल्यूट का वॉल्यूम प्लस सॉल्वेंट का वॉल्यूम, दोनों का वॉल्यूम टोटल वॉल्यूम लेते हैं। तो अब जैसे हमें कह दिया जाए कि आपको पंद्रह परसेंट एथेनॉल का मिक्सचर तैयार करना है, अगर आपको प्रैक्टिकली लेबोरेटरी में कह दिया जाए तो इसका मतलब क्या है कि आपको पंद्रह ग्राम एथेनॉल इतने पानी में डिज़ोल्व करना है, इतने एच टू में डिज़ोल्व करना है कि टोटल आपका जो है वो वॉल्यूम परसेंटेज करने, सॉरी पंद्रह एम एल एथेनॉल जो आपका है इतने पानी में डिज़ोल्व करना है कि टोटल आपका हंड्रेड एम एल SOLUTION बन जाए। मतलब आप नाइन्टी फाइव एम एल में, नाइन्टी क्या सॉरी एट्टी फाइव एम एल में आप एच टू ओ में आप ये पंद्रह एम एल एथेनॉल डिज़ोल्व करोगे तभी आपका टोटल हंड्रेड एम एल SOLUTION बन जाएगा। तो इस तरीके से ये यूजेबल होती है ये सब चीज़ें। तो ये आपका volume V by V percentage आपका क्या आ गया, वॉल्यूम ऑफ सोल्यूट को अगर आपने वी ए से दिखाया, टोटल वॉल्यूम ऑफ SOLUTION को हम क्या दिखा देंगे, V A plus V B into hundred percent. ऐसे ही तीसरा एक और तरीका होता है परसेंटेज में मास बाई वॉल्यूम रेशो में। मास बाई वॉल्यूम रेशो क्या होती है, मास बाई वॉल्यूम रेशो में क्या होता है कि मास ऑफ सॉल्यूट होता है आपका, मास ऑफ सॉल्यूट कितना है वो टोटल SOLUTION वॉल्यूम क्या है आप उसका सॉल्वेंट का आप SOLUTION का सॉरी वॉल्यूम आप लेते हैं कि हंड्रेड एम एल, मतलब वॉल्यूम आप SOLUTION का क्या लेते हैं, आप वॉल्यूम लेते हैं इन हंड्रेड परसेंट। ठीक है, तो इसका क्या मतलब है कि जैसे आपको दे दिया जाए कि आपको ग्लूकोज जो है पंद्रह एम, मतलब आपको दे रखा है कि पंद्रह परसेंट ग्लूकोज का मिक्सचर बनाना है, तो इसका मतलब क्या है कि पंद्रह ग्राम ग्लूकोज को आपको कितने पानी को अगर हम आयतन में मापे तो पंद्रह ग्राम ग्लूकोज को आप कितने पानी में डोले, कितने एम एल पानी में डिसॉल्व करें कि टोटल आपका हंड्रेड एम एल SOLUTION बन जाए। तो मतलब पंद्रह ग्राम पानी को आप एट्टी फाइव एम एल पानी में डिसॉल्व करेंगे तो आपका ये पंद्रह परसेंट SOLUTION बन जाएगा। तो इस तरीके से ये लेबोरेटरी में सब चीज़ें यूज़ होती है। तो ये फॉर्मूले आई होप आपको अब समझ में आ चुके होंगे कि इस फॉर्मूले की क्या इंपॉर्टेंस है। ठीक है, अब हम देखते हैं कि नेक्स्ट स्ट्रेंथ क्या चीज़ होती है। स्ट्रेंथ बेसिकली क्या चीज़ होती है आपकी कि कितना मास डिसॉल्व है कितने एम एल में, मतलब कि mass of solute in grams कितने वॉल्यूम में, मतलब एम एल लीटर में, ग्राम जो स्ट्रेंथ है इसको हम ग्राम पर लीटर में से मापते हैं या ग्राम पर लीटर में यूनिट में दर्शाते हैं। तो इसको स्ट्रेंथ को बेसिकली कैसे लिखते हैं कि मास ऑफ सॉल्यूट है वो है आपका ग्राम में, और आपका वॉल्यूम ऑफ SOLUTION जो है वो होता है आपका लीटर में। तो हम स्ट्रेंथ को दिखाते हैं कि amount of solute in grams present in one litre of the solution, तो इसको हम ग्राम पर लीटर में स्ट्रेंथ में दिखाया जाता है। ये नोट सो मच इंपॉर्टेंट, कई बार पूछ लिया जाता है कि कौन ज़्यादा पावरफुल है, तो हम देखेंगे कि जैसे आपसे पूछ लिया जाए कि अगर दस ग्राम ग्लूकोज डिजोल्व है एक लीटर में तो वो उसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा है, या बीस ग्राम ग्लूकोज डिजोल्व है एक लीटर में उसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा है, तो ऑटोमेटिकली ट्वेंटी ग्राम पर लीटर की स्ट्रेंथ ज़्यादा होगी दस ग्राम पर लीटर से। तो इस तरीके से ये चीज़ चीज़ें पढ़ी जाती है या फिर हम कहें कि समझी जाती है। चलिए तीसरी अगर CONCENTRATION को मापने की इकाई होती है MOLARITY में भी हम CONCENTRATION को शो करते हैं। MOLARITY बेसिकली क्या होती है कि it is defined as number of moles of solute dissolved in per litre of solution. तो MOLARITY को हम एम से दिखाते हैं। ये क्या होती है, मोल्स ऑफ सॉल्यूट कितने हैं जो डिसॉल्व किए जाते हैं, moles of solute in a dissolved in per litre of solution, मतलब कि वॉल्यूम ऑफ SOLUTION जो हम लेते हैं, वॉल्यूम ऑफ SOLUTION क्या हमने लिया लीटर में डिसॉल्व है, इसको हम कहते हैं आपकी MOLARITY. अब यहाँ पे मोल्स जो है हमें पता है मोल्स क्या होते हैं, वजन अपॉन अनुभार, तो मोल्स को हम लिख सकते हैं डब्लू ए सॉल्यूट का मास ओवर मॉलिक्यूलर वेट। तो अब मोल्स का फॉर्मूला आपने यहाँ पे पुट कर दिया तो MOLARITY आपकी क्या आ गई, W A over M W into total volume of solution मतलब कैपिटल वी से हमने कर दिया। और ये क्या है आपका लीटर में, अगर वी अगर आपका एम एल में हो तो क्या हो जाता है formula into V M L में हो तो हम ऊपर वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये आपकी आ गई MOLARITY. तो इन जनरल MOLARITY की यूनिट क्या होगी, मोल पर लीटर, मतलब कि moles of solute dissolved in per litre of solution, it is known as molarity. I hope ये आपको चीज़ समझ में आ गई होगी। जैसे आपको कह दिया जाए कि आपको जीरो पॉइंट फोर वन जी, मतलब कि कोई भी SOLUTION है उसमें कोई एक SOLUTION है उसमें सल्फ्यूरिक एसिड जो है फोर पॉइंट नाइन ग्राम डिजोल्व है पाँच सौ एम एल SOLUTION में, तो इसकी MOLARITY क्या होगी। तो मतलब फोर पॉइंट नाइन ग्राम डिजोल्व है तो फोर पॉइंट नाइन बटे में सल्फ्यूरिक एसिड का मोलिकुलर, अ, वेट होता है नाइन्टी एट ग्राम, तो ये तो आ गया मोल्स। वॉल्यूम कितना दे रखा है पाँच सौ एम एल, पाँच सौ एम एल में है तो ऊपर में एक हज़ार, तो ये आपका MOLARITY जब आप सोल्व करेंगे तो ये आ गई जीरो पॉइंट वन मोल पर लीटर। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन सोल्व किए जाते हैं। चलिए अब हम पढ़ते हैं NORMALITY। NORMALITY को हम नॉर्मली एन से व्यक्त करते हैं, जैसे MOLARITY को एम से व्यक्त करते हैं वैसे ही NORMALITY को हम किससे व्यक्त करते हैं, एन से व्यक्त करते हैं। अब आपकी ये NORMALITY क्या होती है, NORMALITY बेसिकली होती है it is defined as the number of gram equivalent dissolved in per litre of solution. तो MOLARITY में number of mole dissolved in per litre of solution और NORMALITY हो जाती है number of gram equivalent, number of gram equivalent, uh, of solute जो है dissolved in per litre of solution, मतलब वॉल्यूम ऑफ SOLUTION लेते हैं हम कितने में, लीटर में। तो ये आपकी हो जाती है NORMALITY को। अब आप ग्राम इक्विवेलेंट कैसे निकालते हैं, ग्राम इक्विवेलेंट बेसिकली आपका होता है कि कितना, अ, जैसे MOLARITY होती है moles over molar mass, mole over molar mass, वैसे ही आपकी, अ, ग्राम इक्विवेलेंट होता है आपका, सॉरी MOLARITY, जैसे मा-, अ, मोल्स आपके होते हैं मास ओवर मोलर मास, वैसे ही ग्राम इक्विवेलेंट होता है मास ओवर इक्विवेलेंट वेट, तो W over E equivalent weight. तो आपका NORMALITY का फॉर्मूला ऐसे भी आप लिख सकते हैं W over equivalent weight into volume in litre, और या फिर अगर वॉल्यूम आपको एम एल में दे रखा है तो आप ऐसे भी लिख सकते हैं W over equivalent weight in volume in M L into hundred one thousand. अगर आप वॉल्यूम को एम एल में चेंज करते हैं तो एक लीटर बराबर एक हज़ार एम एल, तो ऊपर हज़ार से आपने मल्टीप्लाई कर दिया तो वॉल्यूम आपका एम एल में चेंज हो गया। तो इस तरीके से भी आप NORMALITY निकाल सकते हैं। अब आपको देखना है ये है कि आपको दे क्या रखा है। अब इक्विवेलेंट वेट बहुतों को नहीं पता होता कि इक्विवेलेंट वेट हिंदी में इसे तुल्यांकी भार कहते हैं। इक्विवेलेंट वेट कैसे निकाला जाता है, तो आपका इक्विवेलेंट वेट बेसिकली क्या होता है, कि अगर यदि जैसे कोई for example H two S O four है तो H two S O four आपको क्या देगा, कितने दो एच पॉजिटिव देगा plus S O four minus two देगा। तो H two S O four का मोलिकुलर वेट क्या होता है, मोलिकुलर वेट क्या होता है नाइन्टी एट। तो इक्विवेलेंट वेट बेसिकली क्या होता है कि कितनी इसकी एसिड की हम देखते हैं कितनी बेसिसिटी है, मतलब कितनी ये क्षार से रिएक्ट कर सकता है, कितने क्षार से रिएक्ट कर सकता है। तो दो एच पॉजिटिव दे सकता है, दो ओ एच नेगेटिव, दो क्षार से दो बेस से रिएक्ट कर सकता है। तो इक्विवेलेंट वेट आ जाता है आपका मोलिकुलर वेट ओवर बेसिसिटी, या अगर हम एसिड के लिए देखें और बेस के लिए देखें तो मोलिकुलर वेट है 98, बेसिसिटी क्या हो गई, दो क्षार से रिएक्ट कर सकता है तो बटे में दो, तो ये आपका आ गया 49, मतलब इक्विवेलेंट वेट आ गया। तो किसी एसिड या बेस के लिए, ये तो हो गया एसिड के लिए, ऐसे ही बेस के लिए क्या हो जाता है कि मोलिकुलर वेट इक्विवेलेंट वेट निकालना हो तो बेस के लिए इक्विवेलेंट वेट क्या हो जाएगा, मोलिकुलर वेट ओवर उसकी एसिडिटी की कितने वो एसिड से रिएक्ट कर सकता है। जैसे फॉर एग्जांपल आपको अगर यदि जैसे सी ए ओ एच की ट्वाइस आ जाए तो सी ए ओ एच की ट्वाइस का मोलर वेट जितना होगा वो दो ओ एच, मतलब कि जितने एच या ओ एच होते हैं उसको हम डिवाइड कर देते हैं। ऐसे ही कोई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, रिड्यूसिंग एजेंट है, तो उनकी जो ऑक्सीडेशन स्टेट है उस, उसको आप डिवाइड कर दो, उससे उसके मोलर मास से उसको डिवाइड कर दो तो वो उसकी इक्विवेलेंट वेट आ जाता है। तो इधर से एक फॉर्मूला वैसे भी आता है, कई बार क्या होता है आपको MOLARITY दे दिया जाता है और पूछ लिया जाता है इसकी NORMALITY, तो ये एक फॉर्मूला याद रखना, normality equals to molarity into N. N basically क्या है, कोई या तो वो है एसिडिटी या बेसिसिटी है या इलेक्ट्रॉन त्यागे गए ग्रहण किए। जैसे आपको अगर दे दिया जाए कि zero point one molar H two S O four है तो उसकी आप NORMALITY निकालो, तो उसकी NORMALITY क्या आ गई, zero point one H two S O four. H two S O four में कितनी बेसिसिटी होती है, दो बेसिसिटी होती है ना, क्योंकि ये दो बेस से रिएक्ट कर सकते हैं बिकॉज ऑफ ये दो एच पॉजिटिव देते हैं। तो आप ऐसे भी देख सकते हैं उसमें कितने एच पॉजिटिव है या कितने ओ एच नेगेटिव है, या फिर अगर यदि वो कितने इलेक्ट्रॉन त्याग रहा है या वो कितने इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है, तो इस तरीके से आपको एन फैक्टर देखा जाता है। तो zero point one molar H two S O four की NORMALITY कितनी आ गई, zero point one into two बराबर जीरो पॉइंट टू नॉर्मल NORMALITY आ गई। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इस तरीके का क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाता है। आपको NORMALITY दे दिया जाता है, MOLARITY पूछ लिया जाता है, तो आपको एन एम एन ये फॉर्मूला याद रखना है, NORMALITY बराबर MOLARITY इंटू एन। चलिए अब हम बढ़ते हैं मोलैलिटी। मोलैलिटी क्या हो जाती है आपकी, पर किलोग्राम ऑफ सॉल्वेंट में कितना सोल्यूट डिसॉल्व है। तो मोलैलिटी को आप स्मॉल एम से दर्शाते हैं। स्मॉल एम कितना आपका हो गया कि पर किलोग्राम ऑफ सॉल्वेंट में कितने मोल ऑफ सॉल्यूट की डिजोल्व है, मतलब कि मोल ऑफ सॉल्यूट आप लेते हैं, लेकिन यहाँ पे अब वॉल्यूम ना लेके आपका लिया जाता है वॉल्यूम ऑफ SOLUTION ना लेके लिया जाता है, मास ऑफ सॉल्वेंट लिया जाता है, वो भी किलोग्राम में। तो मास ऑफ सॉल्वेंट में एक किलोग्राम सॉल्वेंट में आपका कितना सॉल्यूट डिजोल्व है उसको आप दिखा देते हो MOLARITY से। अब MOLARITY को हम ऐसे भी देख सकते हैं, अगर मोल्स को अगेन वही अगर आप वजन अपॉन अनुभार मतलब W A over molar molar mass में अगर मोल्स को डिनोट करते हैं, मास ऑफ सॉल्वेंट जो है वो W B capital W B से डिजोल्व कर शो करते हैं अगर किलोग्राम में है। इसको फॉर्मूले को ऐसे भी लिख सकते हैं W A over M molar mass. और अगर यदि हमने जो ये डब्ल्यू बी है वो किलोग्राम में ना लेकर अगर आपने डब्ल्यू बी जो है वो भी ग्राम में ले लिया तो किलोग्राम ग्राम में कब चेंज होगा, जब एक किलोग्राम बराबर एक हज़ार से आप मल्टीप्लाई कर सकते हैं, कर देते हैं। तो इस तरीके से आप शो करते हैं। जैसे अगर आपको आ गया कि one point three two five gram of anhydrous sodium carbonate N A two C O three is dissolve in two fifty gram of water, तो इसकी MOLARITY क्या होगी। जैसे फॉर एग्जांपल आपको आ जाता है क्वेश्चन में कि आपको दे रखा है कि one point three two five, one point three two five gram N A two C O three है, वो कितने ग्राम वाटर में डिज़ोल्व है, 250 ग्राम ऑफ वाटर में डिज़ोल्व है, तो इसकी MOLARITY निकालो। तो MOLARITY क्या होगी, आपकी वज़न कितना है one point three two five gram of N A two C O three, N A two C O three का आप अगर यदि मोलर मास निकालेंगे, मोलर मास क्या आ जाएगा, एन ए का होता है इक्कीस, इक्कीस इंटू दो प्लस कार्बन का बारह प्लस सोलह दशमलव सोलह तीन अड़तालीस, तो ये आ गया आपका एक सौ छः ग्राम पर मोल। तो एक सौ छः ग्राम पर mole W A molar mass into अब आपका कैपिटल डब्ल्यू बी कितना आपका सॉल्वेंट है ढाई सौ ग्राम, तो ढाई सौ ग्राम इंटू वन थाउजेंड, तो ये आपका आ गया MOLARITY. तो इस तरीके से आप सोल्व करते हैं। कितना आप MOLARITY क्या होगी, कितना बेसिकली मोल ऑफ सॉल्यूट है जो कि डिजोल्व है पर किलोग्राम ऑफ सॉल्वेंट में। MOLARITY कितना है, मोल्स कितने SOLUTION है पर लीटर SOLUTION में। NORMALITY कितना है, ग्राम इक्विवेलेंट कितने डिजोल्व है पर लीटर ऑफ SOLUTION में। तो इस तरीके से आपको ये थोड़े फॉर्मूले ध्यान में रखने हैं। अब हम पढ़ते हैं mole fraction. Mole fraction means basically कि इज़ द फ्रैक्शन है, मतलब कितना फ्रैक्शन ऑब्टेन्ड होता है by dividing the number of moles of that component by the total number of mole. For example कोई अगर सिस्टम है उसमें दो कंपोनेंट है ए और बी, तो हम मोल फ्रैक्शन क्या बेसिकली डिनोट करते हैं कि मोल फ्रैक्शन को पहले तो एक्स से डिनोट करते हैं। तो एक्स ए बेसिकली क्या हो गया कि मोल ऑफ ए जो है कितना है टोटल मोल ऑफ SOLUTION में, ठीक है। अगर हमने मोल को एन से डिनोट करा तो एक्स ए बराबर क्या आ गया, N A over N A plus N B. ऐसे ही एक्स बी के मोल फ्रैक्शन ऑफ बी कितना है कि बी के कितने मोल प्रेजेंट है टोटल मोल ऑफ SOLUTION में, मतलब N A plus N B, तो that is the mole fraction. अगर मोल फ्रैक्शन परसेंटेज में पूछ लिया जाए तो आप इसको हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो एक्स ए बराबर एन ए प्लस, अगर जितने भी मोल फ्रैक्शंस होते हैं अल्टीमेटली, जैसे यहाँ पे तो दो ही की बात कर रहे हैं तो X A plus S B, ultimately जितने भी मोल फ्रैक्शन होते हैं उन सबका जोड़ क्या होता है, वन होता है। अगर मान लो किसी में तीन मतलब कंपोनेंट है तो X A X B plus X C, तो जितने भी उसमें कंपोनेंट है उन सब का मोल फ्रैक्शन का योग आपको वन देता है। तो अगर आपको कोई क्वेश्चन आ जाता है ए और बी के सेपरेटली सेपरेटली मोल फ्रैक्शन निकालो, तो आप हमेशा सिर्फ एक के निकालो, दूसरे के अब वन माइनस कर दो तो वो अपने आप दूसरे के ऑटोमेटिकली मोल फ्रैक्शन आ जाएंगे। पहली चीज़। दूसरी मतलब total mole fraction of the solution is always equal to unity one. तो कई बार स्टेटमेंट आते हैं, उन स्टेटमेंट में आपको देखना होता है कौन सा स्टेटमेंट सही है या गलत है, इसलिए ये बता रही हूँ, एक चीज़ ध्यान में रखना। दूसरी चीज़, अगर ये, ये आप मोल्स की बात कर रहे हैं तो आपको मोल्स नहीं दे रखे होते, वेट दे रखा होता है, तो आप इन फॉर्मूलों को वे, इन पहले मोल निकालिए, जैसे एन ए निकालिए, डब्ल्यू ए और एम, एम मोलिकुलर मास से, मोलर मास से डिवाइड करके, ऐसे ही एन बी निकालिए, बी के मोल निकालिए एंड then फिर टोटल मोल से डिवाइड करिए, तो ये आपका आ जाता है मोल फ्रैक्शंस। अब हम पढ़ देते हैं अनदर टर्म हम कैसे डिनोट करते हैं पार्ट्स पर मिलियन में। पार्ट्स पर मिलियन बेसिकली क्या होता है कि दस की पावर सिक्स कंपोनेंट में कितना कोई सोल्यूट प्रेजेंट है। तो जैसे अगर यदि हम बात करें कि पीपीएम में कि मास ऑफ सोल्यूट है, मास ऑफ सोल्यूट है, तो वो टोटल मास ऑफ SOLUTION हम लेते हैं। अभी तक तो हम हंड्रेड की बात कर रहे थे ना, अगर हम बात करें इन टेन की पावर सिक्स पार्ट्स में कितना सोल्यूट प्रेजेंट है। फॉर एग्जांपल अगर आपको दे रखा है कि कोई हार्ड वाटर है, अगर मैं इसको, इसको ढंग से समझाऊं तो कोई हार्ड वाटर है, ठीक है, उसमें मतलब कैल्शियम जो है आपका प्रेजेंट है टेन की, मतलब कैल्शियम आपको दे रखा हो पंद्रह पीपीएम प्रेजेंट है, ठीक है, पंद्रह पीपीएम कैल्शियम प्रेजेंट है। तो इसका क्या मतलब होता है कि दस की power six, M L hard water में आपका जो है, एम एल हार्ड वाटर में आपका कितना है, पंद्रह ग्राम जो है ये कैल्शियम प्रेजेंट है। तो इस चीज़ का मतलब ये है, इस तरीके, इस चीज़ को इस तरीके से समझा जाता है पार्ट्स पर मिलियन को। तो I hope आपको ये पार्ट्स पर मिलियन की डेफिनेशन समझ में आ गई होगी कि दस की पावर सिक्स पार्ट्स में कितना कोई सोल्यूट प्रेजेंट है, इसको हम दिखाते हैं पार्ट्स पर मिलियन में।
चलिए अब ऐसे ही पार्ट्स पर बिलियन क्या होता है? पार्ट्स पर बिलियन होता है कि टेन की पावर नाइन पार्ट्स में कितना सोल्यूट प्रेजेंट है, तो उसको हम पार्ट्स पर बिलियन दिखा देते हैं। मतलब कि डब्ल्यू ए जो है पी पी बी आप कैसे दिखाएंगे कि W A mass of solute कितना प्रेजेंट है टोटल मास ऑफ SOLUTION में, बट इन टेन की पावर नाइन में। जैसे वही मतलब कि जब ये हम ये कोई किसी चीज़ की जैसे जल की कठोरता है या विषैली गैसों की मात्रा है वायु में, तो उसको हम पीपीएम या पीपीबी से प्रदर्शित करें। फॉर एग्जांपल आपको दे रखा है कि बहुत ज़्यादा पोल्यूटेड एयर है और उसमें दस पीपीएम, दस पीपीबी जो है वो एनओ पर प्रेजेंट है, तो उसका मतलब क्या हो गया कि दस की पावर नाइन टोटल वायु में, टोटल एयर में हमारा क्या है दस ग्राम जो है, दस की power nine gram total air में हमारा जो है दस ग्राम एन ओ गैस जो है वो प्रेजेंट है। तो इस चीज़ को इस तरीके से समझा जाता है। I hope आपको पीपीएम और पीपीबी जो है उसकी डेफिनेशन समझ में आ गई होगी। चलिए अब ये तो था CONCENTRATION को हम किस तरीके से एक्सप्रेस करते हैं। अब ये जो सबसे ये क्वेश्चन आता है हंड्रेड वन परसेंट, तो ये क्वेश्चन ध्यान में रखना कि जो अभी हमने ऊपर जितनी भी CONCENTRATION को व्यक्त करने के तरीके पढ़े, तो उसमें मोलैलिटी, मोल फ्रैक्शन या फिर हम कहीं मास फ्रैक्शन, जैसे मोल फ्रैक्शन होता है वैसे ही मास फ्रैक्शन भी होता है। तो मास फ्रैक्शन होता है डब्ल्यू ए से, जिसे हम कहते हैं, तो W A over W A plus W B, that is the only mass fraction of A. Mass fraction of B निकालना होगा तो W B over total mass of solution, that is the mass fraction. तो molality, mole fraction, mass fraction जो है ये सब MOLARITY पे डिपेंड करते हैं, NORMALITY पे डिपेंड करते हैं। ओ sorry, molality, mole fraction, mass fraction ETC जो है ये प्रेफर किए जाते हैं MOLARITY और NORMALITY से। क्यों प्रेफर किए जाते हैं? क्योंकि जो ये MOLALITY मतलब स्मॉल एम, मास फ्रैक्शन, ये जो है ये इन सब में हम क्या बात कर रहे हैं, ये क्या इन्वॉल्व करता है, मास ऑफ सोल्यूट और सॉल्वेंट का मास। जैसे MOLALITY है वो क्या होती है, mass of solute basically mass over molar mass of solute into per kilogram of solvent. तो उसमें हम ये जो MOLALITY या मोल फ्रैक्शन है ये क्या है आपके, इसमें हम कहीं वॉल्यूम की तो बात ही नहीं कर रहे, हम सिर्फ मास की बात कर रहे हैं। और जबकि ये MOLARITY मोल कितना डिजोल्व है पर लीटर ऑफ SOLUTION में, यहाँ वॉल्यूम आ जाता है। NORMALITY ग्राम इक्विवेलेंट कितना डिजोल्व है पर लीटर ऑफ SOLUTION में। तो ये जो होती है MOLARITY एंड NORMALITY, ये क्या कहते हैं, वॉल्यूम को इंक्लूड करती है। और जो टेम्परेचर होता है इसका कोई इफेक्ट नहीं होता मास पे, पर वॉल्यूम पे इसका इफेक्ट होता है, बहुत सिग्निफिकेंट इफेक्ट होता है वॉल्यूम पे। इसलिए जो molality, mole fraction, mass fraction ETC जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। MOLALITY या मोल फ्रैक्शन है ये चेंज नहीं होते हैं टेम्परेचर के साथ, और ये ज़्यादा प्रेफर्ड होते हैं CONCENTRATION को व्यक्त करने के तरीके में। जबकि MOLARITY और ये NORMALITY ये चेंज होते हैं टेम्परेचर के साथ, क्योंकि इनमें जो टर्म्स यूज होती है वो वॉल्यूम यूज़ होती है। वॉल्यूम यूज़ होने के कारण टेम्परेचर जब चेंज करते हैं तो वॉल्यूम सिग्निफिकेंटली चेंज होता है, जबकि मास नहीं चेंज होता। तो ये क्वेश्चन आ जाता है इनमें से किस पे टेम्परेचर का कोई रोल नहीं है, टेम्परेचर का कोई इफेक्ट नहीं होता, तो आपको ध्यान रखना है MOLARITY और मोल फ्रैक्शन, ये very very important, M small M और एक्स का ध्यान रखना, इस पर टेम्परेचर का कोई योगदान नहीं होता, कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, क्योंकि इनमें हम मास टेम्परेचर बढ़ाओ घटाओ कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि इसमें हम मास को यूज़ करते हैं, मास पे वो टेम्परेचर का कोई इफेक्ट नहीं होता, जबकि वॉल्यूम पे टेम्परेचर का सिग्निफिकेंट इफेक्ट होता है। चलिए नेक्स्ट अब हम पढ़ते हैं SOLUBILITY. SOLUBILITY बेसिकली क्या होती है कि कितना ग्राम ऑफ सोल्यूट आपका डिज़ोल्व है कितने ग्राम ऑफ सॉल्वेंट में, वो आपकी आ जाती है SOLUBILITY आ सकती है कि कितना ग्राम आपने किसी सोल्यूट का डिज़ोल्व किया है सॉल्वेंट में, मान लो हंड्रेड ग्राम सॉल्वेंट में, कि उसका एक सैचुरेटेड विलयन बन सके। सैचुरेटेड विलयन का मतलब क्या है कि उसमें और अधिक सोल्यूट नहीं घोल सकते, तो वो उसकी SOLUBILITY आ सकती है। फॉर एग्जांपल जैसे चीनी है, मान लो आप दो चम्मच चीनी को आपने एक गिलास पानी में घोला है, तो दैट इज़ द SOLUBILITY कि कितनी SOLUBILITY है, अभी दो चम्मच चीनी एक गिलास पानी में घोली गई है। अब हम SOLUBILITY जो है वो सॉलिड की लिक्विड में देखते हैं, ऐसे ही गैसेस की लिक्विड में देखते हैं, क्योंकि हमें लिक्विड सॉल्यूशंस पढ़ने हैं और फिर लिक्विड की लिक्विड में देखते हैं। तो अभी आज की भी वीडियो में बात करूंगी solubility of solid in liquid और गैस इन लिक्विड। चलिए solubility of solid in liquid को हम बेसिकली क्या है, SOLUBILITY इन सॉलिड की लिक्विड में हम दो तरीके से दिखा सकते हैं, या तो आइदर हम दिखा सकते हैं कि मास परसेंट में कि कितने ग्राम ऑफ सोल्यूट जो है वो डिज़ोल्व है हंड्रेड ग्राम ऑफ सॉल्वेंट, या हम कहें हंड्रेड ग्राम ऑफ SOLUTION में, मतलब कि हंड्रेड ग्राम कितने ग्राम ऑफ सोल्यूट को डिज़ोल्व किया आपने हंड्रेड ग्राम ऑफ SOLUTION में, तो ये आ गया कि आपकी SOLUBILITY. या फिर हम दिखाते हैं मोल पर लीटर से MOLARITY में कि कितने मोल्स को आपने डिज़ोल्व किया है पर लीटर ऑफ SOLUTION में, तो ये आपकी SOLUBILITY कहते हैं हम कि सॉलिड इतना डिज़ोल्व किया आपने लिक्विड में। अब दूसरी चीज़ की ये SOLUBILITY को देखते समझते कैसे हैं कि सबसे पहले क्या होता है कि फॉर एग्जांपल आप कोई मतलब लिक्विड लेते हैं, ठीक है, और फिर SOLUBILITY बेसिकली होती क्या है, आपने कोई लिक्विड लिया और उसके अंदर आप ये सॉलिड डाल रहे हैं, तो सबसे पहले क्या होता है जब सॉलिड लिक्विड के अंदर डालते रहते हैं तो शुरू में ये क्या करता है, घुलता रहता है, घुलता रहता है, घुलता रहता है, तो उसको हम उस प्रोसेस को कहते हैं हम डिसोल्यूशन, मतलब डिज़ोल्व होता रहता है सॉलिड लिक्विड में। जैसे चीनी है वो आप पानी में डालते रहो, एक चम्मच डाली, दो चम्मच डाली, तो वो घुलती रही, आप घुलती रही, उसको हम कहें डिसोल्यूशन। फिर एक टाइम ऐसा आ जाता है कि पानी तो वो उतना ही पड़ा है, मतलब कि आपने देखा कि पानी तो वही है, एक गिलास ही है, एक लीटर मान लो पानी ले लिया। अब चीनी एक टाइम ऐसा आएगा कि और ज़्यादा चीनी जब आप डालोगे सॉलिड तो वो और ज़्यादा चीनी घुलती नहीं है, बल्कि वो क्या करती है फिर नीचे वो पैंदे पे बैठने लग जाती है, मतलब चीनी के अणु आपस में ही टकरा के क्या होते हैं, क्रिस्टल बनाने लग जाते हैं, तो उसे हम कहते हैं क्रिस्टलाइजेशन।
ठीक है, तो वो उस टाइम वाली जो सॉलिड, मतलब अब फर्दर सॉलिड क्या है लिक्विड में डिसोल्व और फर्दर हो ही नहीं सकता, एक सैचुरेटेड स्टेट पहुँच चुकी है कि आप और ज़्यादा सॉलिड को लिक्विड में डिसोल्व नहीं कर सकते। तो ऐसे सॉलिड क्या होते हैं, मतलब अधिकतम मात्रा जो है वो सोल्यूट की डिसोल्व हो चुकी है सॉल्वेंट में, तो वो उस अधिकतम मात्रा को ही हम क्या कहते हैं, SOLUBILITY. मतलब कि सैचुरेटेड SOLUTION में कितना अमाउंट ऑफ सोल्यूट जो आपने डिसोल्व कर दिया है सॉल्वेंट में, वो ही आपकी कहलाती है SOLUBILITY. कि फिर फर्दर क्या हो, आपके क्रिस्टलाइजेशन, क्रिस्टल बनने लग जाए तो वो आपकी मतलब SOLUBILITY में नहीं आएगा। तो SOLUBILITY किसी भी सॉलिड की क्या हम कह सकते हैं इन ए लिक्विड एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पे कि the maximum amount of solute जो आप डिसोल्व कर सकते हैं हंड्रेड ग्राम ऑफ सॉल्वेंट में कि सैचुरेटेड SOLUTION बन जाए एट एनी टेम्परेचर, तो उसको हम कहते हैं SOLUBILITY. आई होप आपको SOLUBILITY समझ में आ गई होगी। SOLUBILITY जब सैचुरेटेड SOLUTION बनाने के लिए जो आपने मैक्सिमम अमाउंट घोल दी SOLUBILITY की कि फर्दर अब आप चीनी घोल ही नहीं सकते, वो क्रिस्टल बन जाएँगे, तो फर उसको हम कहते हैं मैक्सिमम अमाउंट को कोई वो इतनी SOLUBILITY है। अब ये जो SOLUBILITY है कि कितना, ये कई फैक्टर्स पे डिपेंड करती है किसी लिक्विड में, तो ये क्या है, वो डिपेंड करती है कि nature of solute and solvent पे। पहले तीन फैक्टर पे डिपेंड करती है, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर पे, मतलब टेम्परेचर पे डिपेंड करती है और प्रेशर पे डिपेंड करती है। तो नेचर ऑफ सोल्यूट और सॉल्वेंट का मतलब क्या है, लाइक डिजोल्व लाइक, आपने पढ़ा ना समान समान को घोलता है। तो इसका मतलब क्या है कि आप अगर यदि कोई भी पोलर मॉलिक्यूल्स है, पोलर कम सॉलिड है, तो वो उसको अगर आप पोलर ही मतलब आयनिक है तो उसको आयनिक ही सॉल्वेंट में घोलोगे तो वो ईजिली घुल जाएगा। जैसे एन ए सी एल है, मतलब नमक, सोडियम क्लोराइड हमें पता है, के सी एल है, अगर आप इनको पानी में घोलते हो, ठीक है, तो सॉल्वेंट भी आयोनिक है क्योंकि एच टू एच और ओ एच में ये भी आयोनिक है, तो ये इजीली जो है घुल जाते हैं, मतलब डिसॉल्व हो जाते हैं, समान समान को घोलता है, ठीक है। अगर आपने कोई नॉन आयनिक ले लिया कंपाउंड, नॉन आयनिक सोल्यूट ले लिया, जैसे नेफ्थलीन है, नेफ्थलीन है, तो आप सॉल्वेंट भी क्या लीजिए, आप नॉन आयनिक ले लिए लीजिए या नॉन आयनिक लीजिए, जैसे कि वो क्या है नेफ्थलीन है, वो जो है वो बेंजीन में क्या है डिसोल्व हो जाएगी, घुल जाएगी। नेफ्थलीन को अगर आप पानी में डिसोल्व करोगे तो वो नहीं घुलेगी, तो समान समान को घोलता है। अगर आप आयनिक कंपाउंड लेते हैं तो आयनिक ही वाटर में डिसोल्व किए तो ईजिली डिसोल्व हो जाएगा, जबकि आप नेफ्थलीन वगैरह है तो अगर ये अध्रुवीय ले लेते हैं, नॉन पोलर ले लेते हैं, नॉन आयनिक अगर सॉलिड लेते हैं, सोल्यूट लेते हैं, तो वो नॉन आयनिक सॉल्वेंट में ही घुलनशील होगा या डिसोल्व होगा, दूसरे में नहीं होगा। तो ये होता है nature of solute and solvent की बात। ऐसे ही हम पढ़ते हैं इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, SOLUBILITY पे टेम्परेचर का क्या इफेक्ट होता है। इन जनरल हम देखें तो किसी भी सॉलिड को जब आप डिसॉल्व करते हैं पानी में या किसी भी लिक्विड में, तो सॉलिड को जब लिक्विड में डिसॉल्व करते हैं तो जो उसकी SOLUBILITY है वो जो टेम्परेचर बढ़ाने पे क्या होती है, SOLUBILITY भी टेम्परेचर बढ़ाने पे SOLUBILITY भी जो है वो आपकी बढ़ती है। लेकिन फिर इसको फर्दर और अच्छे से स्टडी किया। सॉलिड की अगर हम बात करें तो कुछ सॉलिड तो जब आप किस कोई सॉल्यूट है, मतलब वो भी सॉल्यूट आपका कैसा है, सॉलिड है, जब आप उसको सॉल्वेंट मतलब लिक्विड में डिज़ोल्व करते हैं तो अगर यदि हीट भी एब्जॉर्ब होती है, अगर हीट एब्जॉर्ब होती है और फिर आपका SOLUTION बनता है, मतलब आपको उसको गर्म हीट एब्जॉर्ब कर होती है तो मतलब क्या क्या मतलब होता है कि अगर वो एंडोथर्मिक प्रोसेस है, टेम्परेचर बढ़ाने पर अगर मान लो फिर वो एंडोथर्मिक प्रोसेस है तो टेम्परेचर बढ़ाने पर आपका क्या है, ऊष्माशोषी प्रक्रम है, तो टेम्परेचर बढ़ाने पर आपकी SOLUBILITY भी क्या होती है, बढ़ती है। जैसे आपको पता है चीनी है वो आप गर्म पानी में घोलोगे या दूध में, गर्म दूध में चीनी आराम से घुल जाती है, ठंडे दूध में चीनी नहीं घुल सकती। तो जैसे ग्लूकोज़ हो गया, ग्लूकोज़ हो गया, एन ए सी एल हो गया, नमक वगैरह ये सब पा, गर्म पानी में ईजिली घुल जाते हैं, N A C L, K C L, ठीक है। जब आप इनको पानी में घोलते हो तो ये एंडोथर्मिक प्रोसेस है, तो इनमें टेम्परेचर बढ़ाने पे, तापमान बढ़ाने पर SOLUBILITY बढ़ती है। जबकि अगर यदि कोई सब्सटेंस सोल्यूट है वो अगर आप उसको सॉल्वेंट में डिज़ोल्व करते हैं तो अगर आपके हीट निकलती है, हीट बाहर निकलती है SOLUTION में, हीट जब SOLUTION बनता है तो हीट बाहर निकलती है। फॉर एग्जांपल जैसे कि आपके कैल्शियम कार्बोनेट है, सी ओ ए है, चूना है, उसको जब आप पानी में डिज़ोल्व करते हो, कैल्शियम ऑक्साइड है, जब आप उसको पानी में डिज़ोल्व करते हो तो क्या होता है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड है, जब आप उसको पानी में डिज़ोल्व करते हो तो क्या होता है, बीकर गर्म हो जाता है पानी में डिज़ोल्व करते हैं, मतलब कि हीट बाहर निकलती है। जब हीट बाहर निकल रही होती है मतलब कि एक्सोथर्मिक प्रोसेस है। एक्सोथर्मिक प्रोसेस में क्या होता है, आप टेम्परेचर को जब कम करते हो तो क्या होती है, SOLUBILITY बढ़ती है। तो ये अगर एंडोथर्मिक प्रोसेस है तो टेम्परेचर बढ़ाने पर SOLUBILITY बढ़ती है और एक्सोथर्मिक प्रोसेस है तो टेम्परेचर कम करने पर SOLUBILITY बढ़ती है। तो ये है इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। अब नेक्स्ट हम पढ़ते हैं इफेक्ट ऑफ प्रेशर। प्रेशर का कोई इफेक्ट नहीं होता, ये ध्यान रखना। सॉलिड की SOLUBILITY पे प्रेशर का कोई इफेक्ट नहीं होता। सॉलिड की SOLUBILITY पे कोई प्रेशर, क्योंकि सॉलिड पे आप दबाव नहीं बना सकते ना, वो जितना दबाव हो सकता था उतना दबाव पहले है उस पर, तो सॉलिड की SOLUBILITY पे कोई भी प्रेशर का इफेक्ट नहीं होता है सिग्निफिकेंट। अब हम पढ़ते हैं, ये तो था सॉलिड जब SOLUTION बनाते हैं, मतलब सॉलिड जब डिसॉल्व होते हैं लिक्विड में तो SOLUBILITY पे क्या होती है। ऐसे ही solution of gases in liquid, उसकी SOLUBILITY कैसे होती है। SOLUTION मतलब जब आप गैस को लिक्विड में डिसॉल्व करते हैं, जैसे होता है ना पानी में घुली हुई गैसें, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, तो वो बेसिकली पानी में कितनी ऑक्सीजन घुली हुई है पानी में, कितनी नाइट्रोजन घुली हुई है, ये उसकी क्या आ जाती है, SOLUBILITY होती है। तो basically the solubility of any gases in particular liquid is the volume of, मतलब कितना वॉल्यूम है गैस का इन सीसी, मतलब क्यूबिक सेंटीमीटर की क्यूब, एक सेंटीमीटर की क्यूब, दो सेंटीमीटर की क्यूब, तो कितना वॉल्यूम ऑफ गैस का डिजोल्व हो सकता है पर वन सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर की क्यूब ऑफ लिक्विड में वो सैचुरेटेड SOLUTION बनाए एनी टेम्परेचर पे, तो उसको और एक एटमॉस्फेयर प्रेशर पे, तो उसको हम क्या देते हैं, SOLUBILITY है। ये इस तरीके से हम जो इसको हम एब्जॉर्प्शन कोफिशिएंट भी बोला जाता है, ये वैज्ञानिक बेंसन ने दिया था, इसको हम अल्फा भी कहते हैं, जिसका एब्जॉर्प्शन कोफिशिएंट जितना ज़्यादा होता है, मतलब कि जो जितना ज़्यादा घुली हुई, उसका मतलब है कि वो उतनी ही ज़्यादा घुली घुलनशील होती है पानी में या डिजोल्वेबल होती है, और जिसका एब्जॉर्प्शन कोफिशिएंट कम होता है मतलब कि वो उतनी ही ज़्यादा नहीं घुलती है पानी में। अब इसको भी फैक्टर्स, कई फैक्टर SOLUBILITY ऑफ गैस को अफेक्ट करते हैं इन लिक्विड में, जैसे nature of gas and solvent. तो नेचर ऑफ गैस और सॉल्वेंट में जैसे कई गैसें हैं, जैसे सी ओ टू है, अगर वो पानी के साथ घुलकर, सॉल्वेंट के साथ घुलकर अगर यौगिक बना लेती है, कंपाउंड बना लेती है, एन एच थ्री है, पानी के साथ घुलकर अगर वो कंपाउंड्स बना लेती है, एसोसिएशन में चली जाती है, तो मतलब कि वो सॉल्वेंट में ज़्यादा डिजोल्वेबल है। तो C O two, N H three, E T C जो है पानी में अधिक विलेय होती है, मतलब कि अधिक ज़्यादा विलेय होती है, मतलब ज़्यादा घुल सकती है, ठीक है। और अगर कई गैसेज होती है जैसे एच टू, हीलियम, ये जो है ये पानी के साथ कोई यौगिक नहीं बनाती है, पानी के साथ कोई कंपाउंड नहीं बनाती है, तो ये एच टू ओ वगैरह, हीलियम वगैरह, ये पानी में क्या होती है, कम घुलनशील होती है। सबसे ज़्यादा घुलनशील कौन होती है, सी O two, N H three. तो ये होती है नेचर ऑफ गैस और सॉल्वेंट, मतलब सेम वही है कि अगर कोई किसी सॉल्वेंट के साथ कोई कंपाउंड बना लेती है तो वो उसमें ज़्यादा घुलनशील है, अगर नहीं बनाती है तो वो उसमें कम घुलनशील होती है। जैसे कि आपने इसमें देखा, ऐसे ही सॉल्वेंट पे डिपेंड करेगा कि H C L, N H three जो है ये पोलर गैसें है, तो ये पानी में अधिक विलयशील होगी, जबकि नॉन पोलर जो होंगे उनमें कम विलयशील होगी। तो ये हो गया नेचर ऑफ गैस पे डिपेंड करती है आपकी SOLUBILITY. नेक्स्ट है इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर पे। टेम्परेचर में इन जनरल अगर हम देखें तो टेम्परेचर जो है उसका जो है SOLUBILITY गैस में, ना कि सॉलिड में। सॉलिड में तो हमने पढ़ा था कि अगर एंडोथर्मिक प्रोसेस है तो टेम्परेचर बढ़ाने पे SOLUBILITY बढ़ती है, अगर एक्सोथर्मिक प्रोसेस है टेम्परेचर, लेकिन इन जनरल गैस में क्या होता है, गैसेस जब पानी में डिजोल्व होती है तो हमेशा क्या होती है, उष्मा जो होती है, हीट जो होती है वो क्या होती है, निकलती है। तो बेसिकली ये क्या होती है, एक्सोथर्मिक प्रोसेस होता है। इसलिए टेम्परेचर और SOLUBILITY का इन्वर्स रिलेशन है, मतलब कि अब टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो गैसों की SOLUBILITY कम होती है। इसलिए जैसे जो एक्वेटिक मतलब जो एक्वेटिक पानी जो ठंडे पानी में ही जो है जलीय जन, जंतु जो होते हैं जैसे मछलियाँ वगैरह, ये सब ठंडे पानी में जीवित रह जाती है, जबकि पानी गर्म करने पर ये मर जाती है। तो बहुत सी ऐसी वनस्पति वगैरह ये सब ठंडे पानी में मतलब जीवित रहती है। क्यों? क्योंकि ठंडे पानी में क्यों रह, रह लेती है? क्योंकि उनमें ठंडे पानी में जो उसमें विलयशील जो घुली हुई ऑक्सीजन नाइट्रोजन वगैरह होती है ना, वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में घुली हुई होती है ठंडे पानी में बजाय के गर्म पानी में, क्योंकि ठंडे पानी में SOLUBILITY ज़्यादा होती है और गर्म पानी में SOLUBILITY उन गैसों की विलयता उसमें कम हो जाती है, इसलिए हम टेम्परेचर ठंडा पानी उनके जीवन के लिए ज़्यादा उपयुक्त रहता है। अब जैसे हमें भी टेम्परेचर बढ़ाने पे SOLUBILITY कम हो जाती है, इसलिए हम पानी को जब हम गर्म कर देते हैं तो उसको कई सारी विषैली गैसों से पानी को गर्म करने पर उसको कई विषैली गैसों से मुक्त किया जा सकता है, क्योंकि पानी को जैसे जैसे आपने गर्म किया मतलब टेम्परेचर बढ़ा दिया तो उसमें गैसों में जो विलयशील मतलब घुली हुई जो गैसें हैं उनकी SOLUBILITY कम होगी, तो उनको पानी को गर्म करने पर उसमें कई घुली हुई गैसों से हम मुक्त उनको मुक्त कर सकते हैं। तो यह है इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर। अब हम पढ़ते हैं presence of other substance in solvent. अगर कई सारे तरीके के सब्सटेंस पर प्रेजेंट हो मान लो सॉल्वेंट में, तो भी SOLUBILITY जो है गैसेस की कम हो जाती है। नेक्स्ट इफेक्ट ऑफ प्रेशर, ये सबसे इंपॉर्टेंट है, एक क्वेश्चन हंड्रेड एंड वन परसेंट इसका आता है इफेक्ट ऑफ प्रेशर का। इफेक्ट ऑफ प्रेशर बेसिकली क्या है, इसको आगे हम हेनरी नियम से बनाएंगे। इफेक्ट ऑफ प्रेशर क्या होता है, इन जनरल आप अगर प्रेशर बढ़ाते हैं तो प्रेशर जो है वो SOLUBILITY, गैस की SOLUBILITY के, के प्रोपोर्शन होती है। प्रेशर बढ़ाने पर गैसेस की SOLUBILITY जो है वो बढ़ जाती है। फॉर एग्जांपल एक बीकर है, उसमें यहाँ पे आपने गैस ली है और यहाँ पे आपने लिक्विड लिया है, तो ये क्या है, ये गैसेस लिक्विड में मतलब जा रही है। लेकिन अगर यदि आपने इस पर एक पिस्टन लगा दिया, ठीक है, और ये गैसें, गैस है और ये लिक्विड है, तो ये क्या है, पिस्टन लगाने पर मतलब गैसेस बहुत अधिक जल्दी और बहुत अधिक मात्रा में इस लिक्विड में ज़्यादा से ज़्यादा चली जाएगी। तो दाब बढ़ाने में आपने देखा होगा कि, कि कोई पिस्टन से आप दाब बढ़ा देते हैं, प्रेशर बढ़ा देते हैं, तो गैसेस की जो विलेयता है, SOLUBILITY है, वो लिक्विड में बढ़ जाती है। तो प्रेशर बढ़ाने पर SOLUBILITY हमेशा बढ़ती है। इस चीज़ को जो हेनरी साइंटिस्ट था उसने भी मतलब उसने उसने भी इसको एक्सप्रेस किया मैथमेटिकली। उसने क्या किया कि कोई भी solubility of gas in liquid है एट एनी पर्टिकुलर टेम्परेचर, ये उसकी SOLUBILITY को हम अगर यहाँ पे MOLARITY से दिखाएं तो कोई भी गैस की SOLUBILITY है वो उसके प्रेशर बढ़ाने पर, दाब बढ़ाने पर, प्रेशर ऑफ द गैस के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, दाब बढ़ाने पर SOLUBILITY बढ़ती है। एम बराबर इस प्रोपोर्शनल स्थान को हटाने पर हमने यहाँ पे एक प्रोपोर्शनल को साइन को हटाने के लिए एक स्थिरांक आ गया, दैट इज़ द के। ये एक प्रोपोर्शनल का हटाने के लिए एक स्थिरांक आया है, मतलब एक कांस्टेंट आया है एम बराबर के पी। फिर उसके बाद हेनरी ने कहा कि अगर यदि हम इस SOLUBILITY को मोल फ्रैक्शन में अगर डिनोट करें, SOLUBILITY को अगर आप मोल फ्रैक्शन में डिनोट करें तो किसी भी गैस का जो मोल फ्रैक्शन है वो आ गया एम एक्स बराबर के पी। फिर इसने यहाँ से अगर आप पी निकाले तो पी बराबर क्या आ गया, वन ओवर के एक्स। इस वन ओवर के को फिर हेनरी ने एक अपना स्थिरांक दे दिया, वन ओवर के को इसने क्या दिया, पी बराबर हेनरी ने अपना स्थिरांक दे दिया के एच एक्स। तो हेनरी, ये के एच क्या है, हेनरी स्थिरांक है। तो बिल्कुल कंफ्यूज नहीं हो जाना, एम बराबर के पी में ये K is not an Henry constant, P बराबर के एच एक्स में के एच जो है वो हेनरी कांस्टेंट होता है, वो तो एक प्रपोर्शन को हटाने के लिए कांस्टेंट आया, that is the Henry constant, that is equal to one by K and P बराबर के एच एक्स। तो यहाँ से के एच क्या आ गया, पी बाई एक्स। तो बेसिकली जो हेनरी कांस्टेंट है अगर आप देखें तो के एच क्या आ गया, पी बाई एक्स। तो अगर पी हमने वन एटमॉस्फेयर ले लिया तो के एच जो है हेनरी कांस्टेंट जो है मोल फ्रैक्शन के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, मतलब जितना के एच कम होगा मोल फ्रैक्शन उतना ही ज़्यादा होगा, मतलब जितना हेनरी कांस्टेंट कम होता है गैसों का, हेनरी नियतांक कम होता है, उतनी ही गैसों की SOLUBILITY ज़्यादा होती है। तो पी बराबर के एच इंटू एक्स होता है। तो यहाँ से हेनरी ने क्या एक नई डेफिनेशन दी कि the partial pressure of gas in, जो पार्शियल प्रेशर होता है गैस का in vapour phase is directly proportional to the mole fraction of the gas in solution. भी किसी भी गैस का जो वाष्प दाब है वो उसके मोल फ्रैक्शन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। पी इज प्रोपोर्शनल टू यहाँ से आ गया एच एक्स, और उसके स्थिरांक को हटाओगे तो पी बराबर के एच एक्स होता है। फिर ये हेनरी कांस्टेंट की आपको वैल्यूज़ दी गई है अलग अलग टेम्परेचर पे। अब जैसे ऑक्सीजन है उसकी दो सौ तिरानवे पे के एच की वैल्यू ये है और तीन सौ तीन पे ये है। तो एक तरीके से पहले हम ऐसे देखते हैं कि ऑक्सीजन की हेनरी कांस्टेंट की वैल्यू ये है, नाइट्रोजन की ये है, हाइड्रोजन की ये है, हीलियम की ये है। तो जैसे जैसे इन जनरल जैसे जैसे हमें पता भी है ये सी ओ टू जो है इसका हेनरी कांस्टेंट कांस्टेंट देखिए कितना कम है और सी ओ टू सबसे ज़्यादा पानी में विलेय होती है, मतलब डिजोल्व होती है। तो जिनके हेनरी कांस्टेंट के एच कम होते हैं, क्योंकि अभी हमने देखा ना ऊपर फॉर्मूले में K H is proportion inversely proportional X, तो जिनके के एच कम होते हैं उनकी SOLUBILITY जो होती है वो ज़्यादा होती है, ज़्यादा होती है। ऑक्सीजन नाइट्रोजन इनके हाइड्रोजन इसका देखिए हेनरी कांस्टेंट कितना ज़्यादा है, तो हाइड्रोजन और हीलियम इनके हेनरी कांस्टेंट बहुत ज़्यादा होते हैं, इसलिए ये पानी में कम सोल्यूबल होती है। जबकि सी ओ टू इसका हेनरी कांस्टेंट कम होता है तो पानी में C O two N H three ये ज़्यादा सोल्यूबल होती है। तो स्टेटमेंट भी दिए जाते हैं, इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू एंड फॉल्स है उसके हिसाब से भी हमें क्वेश्चन करना होता है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। फिर दूसरी चीज़, आप जब टेम्परेचर बढ़ा देते हैं तो, तो क्या होता है, हेनरी कांस्टेंट के एच क्या हो गया, ज़्यादा हो गया, के एच ज़्यादा हो गया मतलब कि SOLUBILITY जो है उस गैस की कम हो गई। अभी हमने ऊपर पढ़ा ना, जब हम किसी भी गैस में टेम्परेचर बढ़ा देते हैं तो SOLUBILITY मतलब वो टेम्परेचर किसी भी गैस अगर पानी में डिज़ोल्व है उसको पानी को अगर आपने गर्म कर दिया तो वो गैसें उसमें से भाप बन के उड़ जाती है। बेसिकली गैसेस उस पानी को छोड़ देती है तो गैसों की विलेयता कम हो जाती है। तो हेनरी स्थिरांक जो है, अगर आपने टेम्परेचर बढ़ा दिया तो हेनरी स्थिरांक की वैल्यू बढ़ती है। तो ये आपको स्टेटमेंट आ जाते हैं, बढ़ती है मतलब SOLUBILITY कम होती है, और इन जनरल SOLUBILITY हेनरी स्थिरांक कम है तो SOLUBILITY ज़्यादा है। तो आप देख सकते हैं कि हेनरी कांस्टेंट जो है वो नेचर ऑफ गैस का एक फंक्शन है। हेनरी कांस्टेंट की जितनी ज़्यादा वैल्यू ग्रेटर होगी SOLUBILITY उतनी ही कम होगी। जित the value of K H जो है वो टेम्परेचर के साथ साथ इंक्रीज़ करता है, मतलब जो SOLUBILITY है वो कम होती रहती है जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाते रहते हैं। ठीक है, तो यहाँ से आपको पता चला temperature is inversely proportional to solubility in terms of gases dissolved in a liquid, और K H is inversely proportional to solubility. ठीक है, तो ये दो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है इफेक्ट ऑफ गैसेस में। अब हम हेनरी की कुछ लिमिटेशंस पढ़ लेते हैं। तो HENRY LAW जब कभी लागू नहीं होता, अगर आपका प्रेशर मतलब हेनरी तभी लागू होता है लॉ जब प्रेशर लो होना चाहिए, टेम्परेचर हाई होना चाहिए, और गैसेस मतलब इन जनरल गैसेस क्या आपके आइडियल गैस की तरह बिहेव करनी चाहिए, और गैसेस जो है वो अंडर, ये भी स्टेटमेंट दिए जाते हैं कि अब हेनरी नियम लागू नहीं होता है। तो हेनरी नियम कब लागू नहीं होता? जब दाब बहुत अधिक हो, या हम कहें कि टेम्परेचर बहुत कम हो, या फिर गैसेस जो है वो आपके जैसे एन एच थ्री और सी ओ टू है, जब हम इनको पानी में डिज़ोल्व करते हैं तो ये पानी के साथ कंपाउंड बना लेती है N H four O H और H two C O three. तो पानी के अंदर या तो डिश ऐसे ही एन ए सी एल है, इसको एन ए सी एल तो गैस नहीं है, ऐसे ही पानी के अंदर जब आप इसको डिज़ोल्व करो तो वो कंपाउंड या डिसोशिएट नहीं होनी चाहिए गैसेज, ठीक है, तो उन पे हेनरी का नियम लागू होगा। अगर यदि वो जैसे एन एच थ्री और सी ओ टू है, इन पे हेनरी का नियम लागू नहीं होता है। क्यों लागू नहीं होता? क्योंकि ये पानी के अंदर जाके एसोसिएशन कर लेती है, एन एच फोर ओ एच या कंपाउंड बना लेती है। तो पानी के अंदर जाके कंपाउंड या फिर डिसोसिएशन नहीं होना चाहिए, क्यों? तभी हेनरी का नियम लागू होगा, अदरवाइज लागू नहीं होगा हेनरी का नियम। तो ये हेनरी के नियम की लिमिटेशन है जो आपको ध्यान में रखनी है। अब हम पढ़ लेते हैं एप्लीकेशन ऑफ HENRY LAW की। जैसे हमने इन सबसे पहली एप्लीकेशन है in the production of carbonated beverages. Carbonated beverage का मतलब क्या है? बेसिकली जैसे जो सोडा वाटर होती है, Pepsi, Coca Cola, beer, champagne, तो इन सब में क्या होती है, हाई प्रेशर पे क्या होता है, सी ओ टू गैस को हाई प्रेशर पे बंद कर दिया जाता है गैसों के। तो जब हाई, इसलिए वो सी ओ टू गैस उसमें डिजोल्व होती है हाई प्रेशर पे। लेकिन जैसे ही आप प्रेशर हटा देते हैं, मतलब ऊपर से ढक्कन खोलते हैं, तो एकदम से ये सी ओ टू गैस जो है वो बुलबुलों के रूप में क्या होती है, बाहर निकलती है। तो ये एक तरीके का हमने देखा कि हेनरी नियम का अनुप्रयोग। फिर ऐसे ही जब समुद्री गोताखोर जो होते हैं ना, वो मतलब अंदर पानी के अंदर डीप पानी में जाते हैं, मतलब जो सी डाइवर होते हैं, तो जब वो समुद्री गोताखोर पानी में डीप पानी में जाते हैं ना, तो क्या होती है, उनके जो गैस सिलेंडर में जो हाई हाई प्रेशर पे उनको एकदम से पानी के अंदर हाई प्रेशर पे उनको मतलब सांस लेना पड़ता है। हाई प्रेशर पे सांस लेते हैं तो ऑक्सीजन हाई प्रेशर प्रेशर ज़्यादा होने पे क्या मैंने बताया आपको SOLUBILITY क्या होती है, बढ़ जाती है। तो प्रेशर ज़्यादा होने के कारण जो ये ऑक्सीजन नाइट्रोजन इनकी जो ब्लड में SOLUBILITY होती है ना, ऑक्सीजन नाइट्रोजन इनकी क्या होती है, ब्लड में SOLUBILITY क्या होती है, बढ़ जाती है। ब्लड में SOLUBILITY बढ़ जाने का जब ये फिर ये सतह पे आते हैं, फिर से सरफेस पे आते हैं, तो प्रेशर क्या हो गया, कम हो गया। प्रेशर कम होने के कारण अब ये जो डिजोल्व गैसेस थी ये क्या होती है, बाहर निकलती है, वो अगेन वो बुलबुलों के रूप में बाहर निकलती है। तो ये बुलबुले क्या होते हैं, फिर सेल में ना अवरोध उत्पन्न कर देते हैं। तो इसको कहते हैं हम बैंड की स्थिति आ जाती है। तो ये क्वेश्चंस आते हैं कि बैंड की स्थिति कब आती है, तो तब उसको स्थिति को कहते हैं हम बैंड की स्थिति कहते हैं। तो इसलिए बैंड की स्थिति ना आए तो इसलिए क्या करते हैं कि उसमें नॉन डिजोल्व जो पानी में कम घुलनशील है, जैसे हमने पढ़ा ना हीलियम वगैरह, ये पानी में कम घुलनशील होती है क्योंकि इनके हेनरी कांस्टेंट, तो हम इनको हीलियम के साथ मतलब ऑक्सीजन और नाइट्रोजन को मिला के सिलेंडर में भरते हैं, ताकि फिर जब वो ले तो हीलियम की जो हीलियम हमारे ब्लड में जाएगी और हीलियम की तो और, और SOLUBILITY वैसे ही कम होती है, तो बैंड की स्थिति नहीं आती। तो ये क्वेश्चन आता है कई बार कि बैंड की स्थिति को कम करने के लिए कौन सी गैस को यूज़ किया जाता है, तो हीलियम को यूज़ किया जाता है, ध्यान में रखना। ऐसे ही जब मतलब कि आप माउंटेन्स वाले पे जाते हैं ना, मतलब कि ऊपर पहाड़ों के ऊपर चोटियों पे पहुंच जाते हैं, तो पहाड़ों के ऊपर चोटियों पे जो लोग जाते हैं या ऊपर पहाड़ों में रहते हैं, तो वहाँ पे क्या होती है, वहाँ पे प्रेशर कम होता है। तो प्रेशर कम होने के कारण ओ टू गैस जो है वो कम ली जाती है। कम लेने के कारण वहाँ पे हमेशा खून ब्लड में मतलब ऑक्सीजन की कमी होती है, उसको हम कहते हैं एनोक्सिया। एनोक्सिया रहता है उन लोगों को। क्यों रहता है? क्योंकि प्रेशर कम होने के कारण ऑक्सीजन गैस कम ली जाती है। तो ये था, I know कि बहुत थोड़ा सा लेंथी हो गया, लेकिन मेरे को डिटेल में करवाना ज़रूरी था क्योंकि मैं पहले SOLUTION करा नहीं पाई हूँ। I hope मेरी ये वीडियो पसंद आए। तो ये था आपका solubility of gases in liquid, solubility of solid in liquid, और हम कैसे CONCENTRATION को एक्सप्रेस करते हैं, इस सब के बारे में था। मिलती हूँ मेरी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। यूँ ही पढ़ते रहिए और मुस्कुराते रहिए, और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसी लगी।